नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। बड़ी गणेश चतुर्थी 10 सितंबर की है। इस दिन गणेश स्थापना की जाती है। यह उत्सव 11 दिन का होता है। 11 दिन आप भगवान गणेश जी के सामने एक चीज़ चढ़ाएंगे तो आपके हर मनोकामना पूरी होगी और धन प्राप्ति के रास्ते खुल जाएंगे। भगवान गणेश जी की पूजा करने से हमारे सभी संकट दूर हो जाते हैं। यह गणेश चतुर्थी बड़ी गणेश चतुर्थी होती है और 11 दिन का यह उत्सव विशेष ही महत्वपूर्ण होता है। जो व्यक्ति इन दिनों में भगवान गणेश जी की पूजा करता है, अपने घर में गणपति जी की स्थापना करता है, उनके सभी विघ्न, सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। यह उत्सव पूरे भारतवर्ष में बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। शास्त्रों के हिसाब से ही कहा जाता है कि प्रथम पूज्य गणपति जी की आराधना सभी को करनी चाहिए। आप कोई भी कार्य कर रहे हैं तो सबसे पहले ओम गंगणपति नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। अगर आप इस प्रकार से भगवान गणेश जी का जाप करते हुए कार्य करते हैं तो आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाएगी। vastu Shastra के हिसाब से भी कहा जाता है कि भगवान गणेश जी की प्रतिमा मूर्ति घर में रखने से vastu दोष खत्म हो जाता है। भगवान गणेश जी प्रसन्न होकर के हर मनोकामना पूरी करते हैं। 10 तारीख से लेकर के 19 तारीख तक का यह पर्व है। इस दिन प्रतिदिन भगवान गणेश जी के सामने आपको कुछ कार्य करने चाहिए। कुछ उपाय भगवान गणेश जी के सामने करने से आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। आपका व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, नौकरी नहीं लग पा रही है, प्रमोशन नहीं हो पा रहा है, तो आपको भगवान गणेश जी की आराधना जरूर करनी चाहिए। सर्वप्रथम 10 तारीख को सुबह स्नान करें, उसके बाद में आप भगवान गणेश जी की पूजा करें। एक चौकी पर भगवान गणेश जी को विराजमान करें, उनको स्नान कराएं। उसके बाद में फल, फूलमाला, पान के पत्ते, रोली, चावल आदि चीज़ों से भगवान गणेश जी की पूजा करें। उसके बाद में आपको क्या करना है कि प्रतिदिन का नियम आपको बना के रखना है। प्रतिदिन आपको भगवान गणेश जी के सामने 5 लाल पुष्प अर्पण करने हैं। साथ ही प्रतिदिन आपको भगवान गणेश जी के सामने 5 हरी घास की गड्डी बना करके अर्पण करनी है। जब आप हरी घास की गड-, गड्डियाँ भगवान गणेश जी के सामने अर्पण कर रहे हों तो उस समय श्री गणेशाय नमः मंत्र का जाप करना है और भगवान को पुष्प भी अर्पण करना है। इससे कितना भी बड़ा कर्ज हो, आपका कर्ज भी दूर होगा, कर्ज चुकेगा और आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। घर में गणेश जी की जब स्थापना हो तो विशेष रूप से कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। आप घर में मीट मांस का बिल्कुल भी प्रयोग ना करें। खान पान पर विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। साथ ही प्रतिदिन गंगा जल के छींटे भी घर में लगाने हैं। घर में लड़ाई झगड़ा या कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना जिससे पूजा पाठ में परेशानी आए।
भगवान गणेश जी विघ्न हरता हैं, सभी विघ्नों को दूर करते हैं और साधक की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। प्रतिदिन भगवान गणेश जी को मोदक अर्पण करें और उस समय आप पार्वती प्रिय नंदनाय स्वाहा इस मंत्र का भी जाप करना चाहिए। भगवान गणेश जी प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। श्री गणेशाय नमः मंत्र का प्रतिदिन जाप करते समय आप अपनी मनोकामना बोलें और भगवान गणेश जी के हाथ में हरी दुर्वा अर्पण करें। साथ ही भगवान को प्रतिदिन आप फल और गाय का दूध केसर डालकर भी भगवान गणेश जी को भोग लगाएं और उस प्रसाद को आप स्वयं भी ग्रहण करें। ऐसा करने से आपकी हर प्रॉब्लम सॉल्व होगी, हर परेशानियां दूर होंगी। दोस्तों, विशेष ही शुभ माना जाता है भगवान गणेश जी का पूजन। आपके जीवन की हर समस्या दूर हो जाएगी, हर प्रकार के मनोरथ पूरे होंगे। आप भगवान गणेश जी की पूजा जरूर करें। जब घर में गणपति जी लाएं तो उनका मुख आपके घर की तरफ होना चाहिए और विसर्जन के समय भी मुख आपके घर की तरफ ही होना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है आपको यह जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी प्रकार की जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी के बटन को जरूर दबाएं। कमेंट में ओम गंग गणपते नमः जरूर लिखें। भगवान गणेश आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। नमस्कार।